हेलो फ्रेंड्स क्यान स्टूडियो मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों यह दिया भी तक आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें तो दोस्तों आज किस वीड तो यह खाने में चटपटी स्वाधिस्ट तो होती है इसके साथ यह आपकी सेहत के लिए बहुत ही फायदिमंद होती है क्योंकि इमली जो होती है इसमें बिटामिन C,E और B के अलावब इमली में कैलसियन, आइरन, फासफोरस, मैगनीज और फाइबर भी भरपूर मात्रा म इसके साथ इसमें एंटियोग्षीडेंट भी सामिल होती हैं जो की मिलकर आपकी स्वास्त के लिए पायदिमंद होते हैं अगर आप अपने बजन को लेकर सतर्क हैं और बजन कम करना चाहते हैं तो इमली आपकी मदध कर सकती है बजन घटाने के लिएस से इसमें हाइड्र और औकसाइट्रेस एसेड जो होता है पतुर माचरा में पाया जाता है जो कि सरीर में वसा को कम करने में करने वाले एंजाइम को बढ़ाता है तो इस तरह से यह आप अपनी वजन को कंड्रोल करना चाहते हैं तो इमली का सिबन करना आपके लिए लावदायक होगा इसके आपकी पाचन क्रिया को ठीक करने के लिहाज से भी यह बहुत फायदी मंद है इसमें फाइवर जो होते है भरपूर मातरा में होता है जो पाचन में मदद करता है इसके लावा कब्ज और डायरिया जैसे समस्याओं के उप्चार में भी इमली बहुत फायदी मंद है इमली क रस में दूर्ट मिलाकर आँखों के बाहर लगाने से आराम मिलता है आँखों में खुझली होने पर भी इमली जो होती है असरकारक होती है दस लगने की समस्या में भी इमली के वीच काफी फाइदे मंद होते हैं इमली के सूखी हुए बीजों को पीस कर उसमें अधरक होगी यह दिये जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल एकन को भी दवाइए ताक कि इसी तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सकें